इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है कि फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स को Promote कर दिया गया है। उसके अलावा जो भी डिस्टेंस का स्टूडेंट है उसको भी Promote कर दिया गया है। उसके अलावा जो भी प्राइवेट स्टूडेंट है उनको भी Promote कर दिया गया है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं जो भी पॉलिटेक का स्टूडेंट है उसको भी Promote कर दिया गया है। अगर आप इस खबर के बारे में पूरा जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आपका फिर से स्वागत है आपके YouTube channel creative study AK पर। अगर आप चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि जो भी मैं एग्जाम से रिलेटेड आप लोगों को अपडेट दूं वो आप लोगों तक पहुंच जाए। तो अब बात कर लेते हैं भाई नोटिस के बारे में। जनरली ये नोटिस हायर एजुकेशन की साइट के ऊपर आया है और मैंने इसको क्रॉस चेक भी कर लिया है, ये हायर एजुकेशन की साइट के ऊपर नोटिस है। और जनरली ये जो नोटिस है ये उस ड्राफ्ट का आंसर है जो सभी यूनिवर्सिटीज़ ने पंद्रह छः को मीटिंग के अंदर, जो मीटिंग हुई थी पंद्रह छः को, उस मीटिंग से जो ड्राफ्ट भेजा था गवर्नमेंट को, उस ड्राफ्ट का ये क्या है, रिप्लाई है। अब इसके अंदर क्या बोला गया है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, ठीक है, सबसे पहले सब्जेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। Closure of universities and college up to तीस छः दो हज़ार बीस, यानी तीस जून तक जितने भी कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ है वो बंद रहेंगे। उसके अलावा examination in universities and colleges, यानी कि एग्जामिनेशंस के बारे में बताया गया है यूनिवर्सिटी और कॉलेज के अंदर। अब इसके अंदर ये बताया गया है कि the state government has decided the following. अब स्टेट गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया है? फर्स्ट पॉइंट है the examination of all terminal examination, यानी कि final semester and intermediate semester examination of higher and technical education of all courses will not be conducted and all the student shall be promoted to next semester. सबसे बड़ी खबर आ रही है कि फाइनल ईयर के स्टूडेंट है या जो भी इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम नहीं होंगे, उनको पास कर दिया गया है, यानी फाइनल ईयर वालों को पास कर दिया गया है और इंटरमीडिएट के जो भी स्टूडेंट है उनको नेक्स्ट सेमेस्टर या नेक्स्ट ईयर में Promote कर दिया गया है। उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट लाइन है जिसका डिस्टेंस और प्राइवेट वाले स्टूडेंट को इंतजार था वो है the same formula shall also be applicable for distance education and private student, यानी कि जो भी डिस्टेंस का स्टूडेंट है या प्राइवेट का स्टूडेंट है उनको भी Promote कर दिया गया है, चाहे वो फर्स्ट ईयर का हो, चाहे वो सेकंड ईयर का हो, चाहे वो फाइनल ईयर का हो। तो सबसे बड़ी खबर आ रही है आपके सामने कि फाइनल ईयर, डिस्टेंस और प्राइवेट स्टूडेंट जो भी हैं उनको Promote कर दिया गया है। उसके अलावा जो री वाले स्टूडेंट हैं उनको भी Promote कर दिया गया है। ये देखो, the student सेकंड पॉइंट है, the student with academic arrears in previous examination may also be exempted, मतलब छूट मिलना, from examination and are to be promoted to next semester. And the reappear students are given marks on average basis of previous examination for promotion. यानी कि जिन स्टूडेंट्स के री आई हुई है, यानी कि जिन स्टूडेंट के प्रीवियस सेमेस्टर या प्रीवियस ईयर में री आई हुई है, उनको भी नेक्स्ट सेमेस्टर में Promote कर दिया गया है और जो उनके री के पेपर हैं वो उनके एवरेज बेसिस पर मार्क्स दिए जाएंगे। और उसके अलावा लास्ट में लिखी हुई है line, the same formula shall be applicable for distance and private student, यानी कि जो भी री वाले स्टूडेंट हैं उनको भी पास कर दिया गया है। इस समय की सबसे बड़ी खबर आ रही है कि फाइनल ईयर वालों को, डिस्टेंस वालों को और प्राइवेट Students वालों को Promote कर दिया गया है। उसके अलावा जो भी Re-appear के स्टूडेंट हैं उनको भी Promote कर दिया गया है। जो उनके री के मार्क्स होंगे वो उनके एवरेज बेसिस पर दिए जाएंगे जो उनके प्रीवियस सेमेस्टर में मार्क्स आए हैं। तो thanks for watching creative study AK. और नोटिस ओरिजिनल है, इसकी वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा। उसके अलावा जो कंप्लीट नोटिस है वो मैं आप लोगों को बाद में बताने वाला हूं। तो इस समय की थोड़ी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी तो इसलिए मैंने आप लोगों को ये बता दी है। तो फर्स्ट पॉइंट के अंदर एक लाइन और लिखी हुई है, अगर यूनिवर्सिटी चाहे तो वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन ले सकती है। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर उनके पास पूरा, अगर उनकी पूरी तैयारी है ऑनलाइन एग्जामिनेशन की तो वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन ले सकती है। बट आप लोगों को और मुझे भी पता है किसी भी यूनिवर्सिटी, हरियाणा की जो भी यूनिवर्सिटी है वो कैपेबल नहीं है ऑनलाइन एग्जामिनेशन लेने के लिए। तो इस समय की ये सबसे बड़ी खबर आ रही है कि सभी आप सब लोग Promote हो गए हो, चाहे आप फाइनल ईयर के हो, चाहे आप डिस्टेंस वाले हो, या आप प्राइवेट स्टूडेंट हो, या आप री के स्टूडेंट हो। तो thanks for watching creative study AK.